होने वाला है।
देखिए, उनकी ये जो बयान है ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और पूरे देश के हर समाज को ये समझना चाहिए कि देश के लिए क्षत्रिय समाज ने बहुत बलिदान दिया है, बहुत बड़ा त्याग किया है, क्योंकि वो एक तरीके से देश के सोल्जर्स थे। जैसे आज आर्मी है तो इसी तरह की वो एक क्षत्रिय जो है वो एक आर्मी का रूप थे और वो देश की सुरक्षा के लिए काम करते थे। अगर रूपाला जी का ये बयान हम सुने तो मैं देश को ये एक ऑफर देता हूँ कि जो भी लोग ये सोचते हैं कि भाई राजपूतों ने बहुत मजा किया, राजा थे, तो मैं सबको ये ऑफर देता हूँ कि आप सबको राजा जैसी सुविधा दी जाएगी, आप सभी को जो है लाखों करोड़ों रुपया दिया जाएगा, ताकत दी जाएगी, लेकिन एक दिन ऐसा आपको आएगा कि 40 साल तक ये सब सुविधा भोगने के बाद राजा वाली 40 साल के बाद आपकी गर्दन काटी जाएगी, आपकी जो माता बहनें हैं, आपकी बीवी है, उनके साथ रेप किया जाएगा और बच्चों की हत्या आपके सामने की जाएगी। क्या देश का कोई भी व्यक्ति 40 साल ये सुविधा लेने के बाद ये दिन देखने के लिए तैयार है? या चलिए 40 साल नहीं, आप पूरा जीवन राजा वाला जीवन जिए, आपका बेटा भी जिए, लेकिन आपका जो पोता होगा उसके साथ ये सब घटनाएं की जाएंगी, उसकी हत्या की जाएगी, बच्चों के साथ रेप किया जाएगा, उनकी हत्या की जाएगी, तो क्या कोई तैयार है? मुझे नहीं लगता कि देश में कोई भी इस चीज़ के लिए तैयार होगा। लेकिन आप बताइए, क्या देश के अंदर कोई भी जो डायनेस्टी है उसका अंत ऐसे ही नहीं हुआ? ये दिल्ली में हम बैठे हैं, इस दिल्ली पर सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजा महाराजा सम्राट बन के बैठे थे, लेकिन एक दिन गौरी ने उनको धोखे से हराया, उनको बंदी बनाकर, उनको अंधा करके जो है 14 वर्ष तक कारावास में रखा। उनके बीवी के साथ, उनके परिवार के साथ जो कुकर्म किया गया वो सब जो लोग जानते हैं। तो हर डायनेस्टी का, हर राजा का एक दिन इसी तरह से देश की रक्षा करते हुए, समाज की रक्षा करते हुए अंत हुआ है। तो जो लोग देश की जो अलग जाति के हमारे भाई हैं, हम आपसे प्यार करते हैं। अगर आप ये सोचते हैं कि राजपूतों ने बहुत मजा किया है, तो उन्होंने प्राणों की आहुति भी दी है आपके लिए, उसका भी आप थोड़ा सा जिक्र किया कीजिए। तो रूपाला जी की जो टिप्पणी है।